प्रोटू लाका का प्लांट जिसे संजीवनी बुटी भी कहते हैं दोस्तों यह बहुत सारी कलर्स में अबलेबल है तो मैंने इसके बेबी प्लांट जो है दोस्तों ले लिए देखे दोस्तों प्लांट भी हेल्दी था छोटे से पॉलेथिन बैग में लगा हुआ था और एक प्लांट मुझे दोस्तों यह दस रुपे का पड़ा है दोस्तों प्रोटुलाका के बिना समर का गार्डन अधूरा है इसलिए प्रोटुलाका को जरूर पर्चेस करिए और अपनी बालकिनी या गार्डन में जरूर लगाईए नेक्स दोस्तों मैंने जो प्लांट लिया है यह माल्ती की वाइन है यह हाईवरिट वराइटी की माल्ती वाइन है दोस्तों प्लांट देखिए दोस्तों कितना हेल्दी है और इस पॉलितिन बैग में लगा हुआ था दोस्तों इसलिए मैंने इसको भी पर्चेस कर लिया है पहली बार मैं मालती वाइन अपने बालकरी में लगाने जा रही हूं दूसरी मैंने ये एक वाइन पर्चेस किये ये जो वाइन है इसको राखी फूल भी कहते है और कृष्ण कमल भी कहते है दोस्तों इसको भी मैंने पर्चेस कर लिया है दोस्तों ये दोनों मालती की वाइन और किष्ण कमल की वाइन मुझे 1.500 रुपे में पढ़िये दो प्लांट हेल्दी लगा तो मैंने ले लिया दो दोस्तों ये भी मैं फर्स टाइम ग्रो कर वही पास से देखिए दोस्तों इसमें एक बट्स भी आई हुई इसके बाद दोस्तों नेक्स जो है मेरी पर्चेजिंग है वो जीनिया प्लांट्स की है देखिए दोस्तों मैंने जीनिया के बेबी प्लांट्स लगा रखे हैं लेकिन ये कुछ हल्दी प्लांट्स है जीनिया के जिनमें कुछ-कुछ ट्लावरिंग भी थी तो मैंने इनको भी पर्चेस कर लिया दोस्तों एक प्लांट मुझे है थर्टी पाइख पॉपिस का पड़ा है इस तरह से मैंने समर की दोस्तों चोटी सी पर्चेजिंग फिस ही फिस है अपनी समर्गार बालिकनी को बनाने के लिए दोस्तों अगर आपको मेरी पर्चेजिंग अच्छी लगी हूँ तो मेरे चैनल को लाइप, सब्सक्राइब और शियर करना ना भूए मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो